वाह गुरुजी का खाल्चा वाह गुरुजी की फती एक वार दी गल है एक जंगल दे विज एक मोर रहीदा है मोर नू अपने हुसन ते अपने रूप ते बड़ा कमांड होंदा है बड़ा गरूर होंदा है अपने हुसन करके अपने सोने रूप करके ओ किसे भी जानवर नू किसे भी पंची नू ओना दे दरजिदा नहीं सी समझगा उसनू लगदा सी के मैं सर्व उत्महा मैं सब तो बेत रहा मैं सब तो सुन्द रहा जद कद भी उँ पंच्छीयां देनाल गल करदा, जनवरां देनाल गल करदा ता उनानों उना दे हीन पावना महसूस जिरूर करवाऊंदा उना देनाल गल बात विच एक एदया करदा कि कहो जे हो तुसी, मैं सोना से नखा हां, तुसी कि नेक रूप हो हर वार जिड़ पंच्छी उदे कुड़ आउंदे, उन राशा होके वापिस होया करदे जिड़ा भी उदे कुड़ जनवर आया करदा, उसनों इस तरह महसूस होया करदा कि मैं एस इलाके दे विच क्यों आया है, ये मेरे मत्छे क्यों लगया है हर एक पंच्छी ते जनवर उस नल गल करन तो कतर होंदा सी, हर एकणू पता होंदा सी के जदोए दे नल गल बात करांगे ते उसने गलबात समाबत रूपते जाके करनी है रंगते जाके करनी है उसने एक कहना कि मैं सब तो सुन द रहा सब तो मैं सरव ओच हाँ तुसी पैड़े हो तो अड़ियां अकलां शकलां किसे कामत गाने ऐसे तरीके नाल एक कवार केंदे एक कोई देव आदमी उत्व लंगया जा रहा सी उसने आदमी दिनाल गल बात करनी शुरू किती उक कोई संत बाबा फकीर सी ते गलां गलां दे वेचे उसने फकीर बाबेनों कह देता कि केवेदा सुद्धा सादा मनोख हैं ना तेरे वेचे कोई रांगने ना कुश हो रहा है तूँ परमातमा ने मैं हरान होना तेरी सुर्दिना क्यों कीती कहीं दे फकीर हरान बड़ा सी एना कमांड एना गरूर फकीर ने उसनों बहुत समझावना चाया पर ओ फकीर दी एक ना समझे फकीर ने उसनो अलग अलग उदार ना देती हैं तर्क देते दलील ना देती हैं पर जदो एक इनसान नो कमांड हो जावे ना अपने आप ते गरूर हो जावे और फिर किसे दिनी सुनदा उसना दमाग बंद हो जानदा है आदमी नो दो तेन किसम दे जड़े होंदे ने कमांड होंदे ने किसे नो दौलत दा होंदा है किसे नो रूप दा होंदा है किसे नो अलाद दा भी होंदा है हर एक आदमी नो हंदे ने जिनना काट होएगा और नहीं बंदा तरकीवात करेगा खैर उसने उस फकीर संत बाबे दी कोई ना सुनी उसनों सरफ ए सी के ए एक सदारन मनुख है वो चले आ गया फकीर बाबे ने सोचा कि किसे ना किसे तरीके इसनों पाठ जरूर पढ़ाऊना इसनों सबक जरूर सखाऊना एक वार फकीर बाबा फिर उत्थ लंगया ते ओ कहिंदा के तेरे इलाके दे विच पाई दो सुंदर पंचिया आए ने फलानी फलानी था ते ओ रहेंदे ने सुरोवर दे कंडे ओना ने अपना टकाना बनाया होया है एक कवार जाके मिले शायद तेनु जड़ा कमांड़ा है तेरा चूर चूर हो जावे तरा गुरूर टुट जावे उकेंदा इसमभ भी नहीं परमात्मा ने मूर तो सुन्दर कुछ भी होर नहीं बनाया संत बाबा तो जटों आयां उत्थे वापस चलिया जा मैंनु ना तुदा सके कोई सुन्दर पंची आये ले एस तर्तीदे कोई मेच्थों सुन्दर होर है ही नहीं उस बाबे ने फिर भी कहा कि ठीक है तो इनु लगदा होगे का तो सुन्दर है पर मैं जड़े देखके आया है मेरी यां अखां दी पोख मिट गई है बाबा इने गल लगए के जल्दी न लोतों तुर गया चाहे ओ मोर अपने आप दे विच्च जिना मर्जी मान मैसूस करदा सी किते ना किते उन्हों एक अच्वी जे लागए कि एक सदार्न मनोख ने आके एक यह क्या दता है कि दो सुन्दर पंची ने मैं देखा था सही हो केड़े पंची ने मोर तरंत ओसस रोवर वालनों चल्या गया जीदा पता टकाना बाबा उसनों देखे गया सी उन्हों देखा ओ पानी विच्चों कुछ लब रहे सन दो हंससन हंसन देख जोड़ा सी उन्हों देखोड़े हो गया मोर बहुत उची उची हसन लगया हंसा हरान के मोर सनु देखे हस क्यों रहा है उनने उसनों पोची लिया उननों तो बहुता इंतजार कीता नहीं गया कहीं दे पाई तो क्यों हस रहे हैं तेरी हसेदा की कारने अगों मोर अपने गरूर देविचे कमांडर देविचे हंकार देविचे उत्तर देंदा कि एक इनसान सी शायद उस दी सोच खत्म हो चुकी ऐस उनों सोचना नहीं हो दा अकल वाड़े पास्यों उखाली सी ओ मिनों कह गया कि दो पंच्छी उते सुरोवर दे कंडे तुरे फिर देने ते बहुत सुंदर ने तुसी दसो खुद दसो तुसी सुंदरो के मैं सुंदरा है हंसान दा जुड़ा समझ गया कि ए अपने आप दे विचे हंकारी है कमंडी है बोर लगातार बोली जा रहा सी मेरे खंबां वालवे खो मेरे खंब देखो किने रंगां देली मेरे अपने वालवे खो किना रूप है में नुवेह कि किसे भी इंसान दी पोख मिट सक दी है ते ओ ए गलत वाड़े बरे कह गया है ओ कहें थे ठीक है पाई मान लिया कि असी सदार ना तू खास है पर ए ना पो लग के हर एक देविच कुछ गुण होंदेने कुछ अउगण होंदेने ते असी एस विशे ते कोई बैस दे विच नहीं पैना चाहँदे तो खास है जित्ते रहिणा जाके रहे अपना कामकार कार असी ते रिनाल खिसे किसम दी बियान बाजिश नहीं पैना चाहँदे इन्हीं गाल कहै कि उत वाकिस पर्त गे नहीं मूर ने देखिया कि बंदि snowball जेने मिरे नाल एन ने केंदा तू खास हैं उसादे ने पर तेरी खुराक की है तू खाना की हैं उसने अपने सारी खुराक दास देती एक मिंटली यो चोप होया सारा कुछ गनाउन तो बाद उसने देखा कि मैं किना पैड़ा कुछ खा रहे हैं मैं कही किसम दे कीट पतंगे खाननें मैं कही किसम दे सब सुलुंडे खाननें पाबा कहिएँदा तेनों खुदनों पता लगे अ क ignore के तु की कुछ खारें जी तु खास हैं तेरी खुराक भी खास होने चाही दी सी तो ईनु पता जड़ी हंसा कोनु तो होके आया है उन अदcolored की ऐ किन्दा की ऐ किन्दा थो देख़या होगा सुरोबर दे विच्चों कुछ चुक के खा रहे सैं किन्दा हाँ शायद δो मुती लब के खा रहे सैं किन्दा हाँ उसुचे मुती हीरे ज़ारत एहो जियां चीजानल अपना पेट पर देने एक दम हरान होया बड़ी हरानगी होई उसनो फिर बाबी ने क्या कि देख कोई किसे तरीके दिनाल खास है किसे देवेचे किसे किसम दे गुणने ते किसे देवेचे किसे किसम देने फिर इसे तरीके नल अगन ने किसे विच कोई ने, किसे विच हूर किसम दे ने ते देख, हर एक दे विच खासियत है प्रमात्मा ने हर एक नोग खास बनाया कि तू इस समझ दा है कि तू रांगरूप पासियों खास है ता देख और खुराक पास्यों के निखास निए, और आम खुराक खंदे निए, इसे त्रीक नल हर एक इंसान देविच फरक है, किसे देविच कोई गोन है, किसे देविच कोई ओगन है, हर एक नू एक तराजू विच नहीं तो लिया जा सकता, मौर अपने इंकलती मन गया, उस इसानों किसे पास्यों खास बनाया है ते साड़े विच कुछ अगण भी होने है गण अते अगण लेके ऐसी तर्थीदे विच एक खास किसम दा संतुलन बना के तुरे फिर दे हैं ते जेकर सर्फ असी अपने गण देख के हर एक नों कई है कि देख आ मेरे विच गण तेरे विच ने इदा मतलब वो संतुलन विगड रहा है इस चीजने साड़ा नकसान करना किसी हूरदा ने स्याना बंदा ओ है जिस दा फोकस जिस दा त्यान अपने अगण वाल है अपने गणा दा गायनता सारी कर लें देने पर अपने अगण हर कोई शिपाउदा रहेंदा है स्याना बंदा अपने अगणा ते काम कर दा है कि आ मेरे विच गल्तिया मेरे विच खनामी है में इसनों कड़ना है जिड़ा बंदा अपने ये गल्तियां ते काबू कर गया एदा मतलब उसने अग्य वदना शुरू कर देता तरक्की दे रास ने अपने आपले खोल ले ते जे सर्फ आपा मोर वंगू अपनी एक दी कला जो प्रमात्माने बक्षी है उसता टिंडो रास सारे जागवेच पिट दे रहे एदा मतलब है कि असी अग्य वदन दी कोई चानी रख दे असी संतोष्ट हो गया जिनना कसानों मिल गया ते होनसी दूजयां दे नालस दे तुलना कर दे फिर दे है मेरे कुले आवाद दे तरी कुले है नहीं है तरी कुले पर आपानों ये नहीं पता क्यों की कोश अपने अंदर सुमोई बैठाए केड़ी केड़ी कला देनाल प्रमात्मा ने उसनों नवाज जाए प्रमात्मा ने एस दर्ती देऊते इस दुनिया देऊते हर एक जी जड़ा पे जैना उसनों कोई ना कोई खास शैद देती है खास कला देती है कदी भी किसे नों काटना आंको इस कहानी तो सानों बहुत बटी हैं सिख्यावा मिल दी हैंने सानों हमेशा ले पल्ले बन लेनियां चाहिए हैं